पति ने पत्नी को अच्छा सबक सिखाया। एक दिन पति ने अपनी पत्नी से कहा, बहुत दिन हो गए हैं मैंने अपने घर वालों को, बहन भाइयों और उनके बच्चों से मुलाकात नहीं की है। मैं उन सबको घर पर दावत पर बुलाना चाहता हूँ। तुम दोपहर में अच्छा सा खाना तैयार कर लेना। पत्नी ने गोलमोल अंदाज में कहा, ठीक है, देख लेंगे। तो पति ने कहा, ठीक है, फिर मैं अपने घर वालों को आमंत्रित कर देता हूँ। अगले दिन पति अपने काम पर चला गया और दोपहर तक वापस आ गया। फिर उसने अपनी पत्नी से कहा, क्या तुमने खाना तैयार कर लिया? अभी एक घंटे में मेरे घर वाले आ जाएंगे। तो पत्नी ने कहा, नहीं, मैंने तो अभी तक खाना तैयार नहीं किया और वैसे भी वह तुम्हारे घर वाले हैं, कोई अनजान थोड़ी हैं, उन्हें कोई स्पेशल खाना पकाकर खिलाने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए वह घर में जो भी उपलब्ध है वही खा लेंगे। पति को पत्नी की यह बात सुनकर बहुत गुस्सा आया और उसने कहा, तुमने मुझे कल ही क्यों ना बताया कि खाना तैयार नहीं करूँगी, वह लोग एक घंटे में पहुँच जाएंगे, फिर मैं क्या करूँगा। पत्नी ने मुंह बनाते हुए कहा, तो उनको फ़ोन करके मना कर दो, ऐसी क्या बात है, वह लोग कोई गैर तो है नहीं, आखिर तुम्हारे घर वाले ही तो हैं। पत्नी की यह बात सुनकर पति नाराज होकर गुस्से में घर से निकल गया। कुछ देर बाद दरवाजे की घंटी बजी। पत्नी ने दरवाज़ा खोला तो यह देखकर आश्चर्यचकित रह गई कि उसके अपने घर वाले भाई बहन और उनके बच्चे घर में दाखिल हुए। उसके पिता भी घर में आ गए और आते ही पूछने लगे, तुम्हारा पति कहाँ है? पत्नी ने कहा, वह कुछ देर पहले ही घर से बाहर निकल गए हैं। पिता ने बेटी से कहा, तुम्हारे पति ने कल हमें फ़ोन पर आज दोपहर खाने की दावत दी है, हमें बुलाकर वह बाहर क्यों चला गया? यह बात सुनकर पत्नी हैरान रह गई और परेशान होकर हाथ मलने शुरू कर दिया और सोचने लगी कि घर में जो खाना उपलब्ध है वह अपने घर वालों को कैसे खिलाऊं। और वह वही खाना था जिसके लिए वह अपने पति से कह रही थी कि तुम्हारे घर वाले कोई अनजान नहीं है, इसलिए जो कुछ घर में है हम वही उनको खिलाएंगे। फिर उसने घबराते हुए अपने पति को फ़ोन लगाया, तुमने मुझे यह क्यों नहीं बताया कि तुमने दावत पर मेरे घर वालों को बुलाया है? पति ने कहा, इसीलिए कि मैं तुम्हारे घर वालों को भी अपने घर वालों की ही समझता हूँ, मेरे घर वाले हो या तुम्हारे घर वाले, क्या फ़र्क पड़ता है। पत्नी ने कहा, मैं तुमसे अनुरोध करती हूँ कि बाहर से तैयार खाने की चीज़ ले आओ, घर में अच्छा कुछ नहीं है कि मैं बना सकूँ। पति ने कहा, इस समय मैं घर से बहुत दूर हूँ और वैसे भी यह तुम्हारे घर वाले हैं ना, कोई गैर या अनजान तो नहीं है, इस इनको घर में जो भी उपलब्ध है वही खिलाओ, जैसा तुम मेरे घर वालों।
को खिलाने वाली थी ताकि तुम्हें भी एक सीख मिले और तुम मेरे घर वालों का आदर सम्मान करना सीख लो। तो इस कहानी में आपका क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताएं। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें।